Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। पेंशन धारकों के लिए सरकार की तरफ से बड़ी खुशखबरी जारी हो चुकी है, क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की पेंशन का पैसा कब आएगा और सबसे पहले इन 10 जिलों में पेंशन का भुगतान किया जाएगा। जी हाँ, पेंशन लाभार्थियों, आप पेंशन आने का इंतज़ार कर रहे हैं जो जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की पेंशन है। लेकिन अब आपके लिए बहुत ही अच्छी खुशखबरी जारी हो चुकी है, क्योंकि जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की पेंशन का पैसा कब आएगा और सबसे पहले कौन से वे दस ज़िले हैं जिनमें पेंशन का भुगतान किया जाएगा, हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो अगर आप भी उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से विकलांग, विधवा, वृद्धावस्था या कुष्ठावस्था पेंशन का लाभ लेते हैं तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा और जानिएगा कि कौन से दस जिलों में सबसे पहले पेंशन का भुगतान होगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि सरकार की तरफ से कई प्रकार की पेंशन योजनाएं चलाई हुई हैं, जिसमें वृद्धावस्था, विधवा, विकलांग, कुष्ठ रोगियों के लिए और एड्स रोगियों के लिए भी पेंशन चलाई, योजना चलाई हुई है, क्योंकि यह लोग पैसा कमाने में असमर्थ होते हैं और इनका कोई आर्थिक सोर्स नहीं होता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए सरकार की तरफ से यह पेंशन योजनाएं चलाई हुई है। जैसा कि आप जानते हैं कि वृद्धावस्था पेंशन योजना चलाई हुई है, विधवा पेंशन योजना चलाई हुई है, viklang pension योजना चलाई हुई है, कुष्ठ अवस्था पेंशन योजना चलाई हुई है और कुछ राज्यों में तो एड्स रोगियों को भी पेंशन दिया जाता है, जैसे कि आपका हरियाणा राज्य हो गया, उसमें एड्स रोगियों को भी पेंशन दिया जाता है। उत्तर प्रदेश सरकार की बात करें तो उत्तर प्रदेश सरकार ने अभी तक विकलांग, विधवा, वृद्धावस्था पेंशन की तीस की तीन किस्त जारी की है, जिसमें लाभार्थियों को तीन हज़ार रुपये से लेकर नौ हज़ार रुपये तक का पेंशन मिला है और कुछ पेंशन लाभार्थी ऐसे भी हैं जिनकी पेंशन कट चुकी है और उन्हें पेंशन नहीं मिल पा रहा है। तो सबसे पहले अगर आपकी भी पेंशन कट चुकी है तो आपको अपना आवेदन दोबारा से करना होगा। अगर किसी कारण से आपका पेंशन रुका हुआ है तो आपको अपना जो केवाईसी है वह कंप्लीट कराना होगा। देखिए, अगर आपका पेंशन पिछले कुछ महीनों से रुका हुआ है तो आप अपनी पेंशन का केवाईसी ज़रूर करवा लें। अपने बैंक खाते में, अपनी पेंशन में अपने आधार कार्ड को लिंक ज़रूर करवा लें, क्योंकि बहुत से ऐसे पेंशन लाभार्थी हैं जिनका पेंशन कट चुका है और या जिनका पेंशन रुका हुआ है, और बहुत से ऐसे भी लाभार्थी हैं जिन्होंने पेंशन के लिए नया आवेदन किया है। तो जैसा कि मीडिया रिपोर्ट के अनुसार खबरें मिल रही हैं कि 10 मार्च से पेंशन जारी हो सकती है। तो कौन-कौन से 10 ज़िले हैं जिसमें पेंशन का भुगतान सबसे पहले किया जाएगा? आपका गोरखपुर ज़िला है, दूसरा आपका गोंडा, तीसरा हमीरपुर, चौथा बस्ती, पांचवा हापुड़, छठा कौशाम्बी, सातवां खीरी और आठवां आपका कुशीनगर और नौवां और दसवां आपका ललितपुर और लखनऊ जिला है। तो सबसे पहले इन दस ज़िलों में पेंशन का भुगतान किया जाएगा और यह जो पेंशन का भुगतान किया जाएगा वह भी अब की बार तीन हज़ार रुपये से लेकर के नौ हज़ार रुपये तक का पेंशन का भुगतान पेंशन लाभार्थियों को किया जाएगा। जिसका जितना भी पेंशन रुका हुआ होगा उनको उतना पेंशन दिया जाएगा। तो अगर आपका भी तीसरी किस्त का या दूसरी किस्त का या पहली किस्त का पेंशन किन्हीं कारणों से रुका हुआ है तो आपके खाते में तीन हज़ार रुपये से लेकर के नौ हज़ार रुपये तक का पेंशन राज्य सरकार की तरफ से दिया जाएगा। और यह पेंशन आपको 10 march 2024 से मिलना स्टार्ट होगा, जैसा कि मीडिया रिपोर्ट के अनुसार खबरें सामने आ रही हैं। तो अगर आपने अभी तक अपना केवाईसी कंप्लीट नहीं कराया है तो सबसे पहले आप अपना केवाईसी कंप्लीट ज़रूर करा लीजिए, क्योंकि बिना केवाईसी के आपको पेंशन नहीं मिलेगा। तो यही थी जानकारी कि कौन से दस ज़िले हैं जिसमें सबसे पहले पेंशन का भुगतान किया जाएगा और कब से यह पेंशन का भुगतान होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा।